नमस्कार, आप सभी का Study4Goals में स्वागत है। आज की क्लास में हम यहाँ पे झारखंड की अर्थव्यवस्था के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि आज का हमारा यह पहला क्लास हो जाएगा, जिसमें कि हम इसमें आज जो कि झारखंड की अर्थव्यवस्था है उसका परिचय के बारे में सबसे पहले जानेंगे। इसके अलावा यह जो क्लास है यह आपके कुछ इस तरह से आएंगे, जिसमें कि हम सबसे पहले तो आज हम परिचय जानेंगे, देन उसके बाद झारखंड में खनिज संसाधन, जिसकी दो या तीन क्लासेज हो जाएंगी। इसी तरह से बाकी सारी क्लासेज अलग-अलग तरह से आती रहेंगी। झारखंड के उद्योग, झारखंड की परिवहन प्रणाली, इनके बारे में भी हम अच्छी तरह से जानेंगे। इनसे वही चीज़ें पढ़ेंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। हालांकि ज़्यादा चीज़ें हम यहाँ पर नहीं पढ़ने वाले हैं। झारखंड की संचार व्यवस्था, उनसे भी हम वही चीज़ें पढ़ेंगे जो कि इम्पोर्टेंट है। झारखंड की विद्युत परियोजना, झारखंड की योजनाएं एवं कार्यक्रम जो कि हाल ही में लॉन्च किए गए हैं और जो पहले से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको हम यहाँ पर देखेंगे। झारखंड के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 को देखेंगे यहाँ पर, ठीक है। और झारखंड का बजट जो कि 2022 वाला यहाँ पर हम देखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से सारी चीज़ों को हम देखेंगे और इनकी लगभग दो या तीन क्लासेस हर टॉपिक की यहाँ पर आएंगी। और यह जो क्लास है यह मेरे द्वारा यहाँ पर आज की क्लास ली जाएगी, जिसमें कि हम यह परिचय के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि आपके JSSC, jharkhand SI, excise constable और झारखंड के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनमें यह आपकी हेल्प करेगी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आज क्लास की ओर और देखते हैं कि हमें क्या चीज़ें इसमें पढ़नी है। सबसे पहले मैं बता दूं कि यहाँ पे लोगों को पता नहीं होता कि हम यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं, मतलब कि खासकर उन बच्चों को जो कि ये समझते हैं कि हम इकोनॉमिक्स में यहाँ पर अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं, लेकिन हम यहाँ पर झारखंड की अर्थव्यवस्था पढ़ रहे हैं। अर्थव्यवस्था और, और इकोनॉमी और इकोनॉमिक्स में क्या अंतर होते हैं, सबसे पहले हम उनको यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। इकोनॉमिक्स जो होता है वह सोशल साइंस का यहाँ पर ब्रांच होता है, ठीक है, जो कि हम टेंथ क्लास में वहाँ पे बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं उनमें इंक्लूडेड होता है। तो यह सोशल साइंस का यहाँ पर ब्रांच हो जाएगा, जिसमें कि study of solve economic problems के बारे में यहाँ पर हम चर्चा करते हैं। अब इकोनॉमिक्स क्या होती है, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इसमें उत्पादन, उपभोग और वितरण के बारे में जो चीज़ें हमें बताई जाती है उनको यहाँ पर इकोनॉमिक्स कहा जाता है। और इकोनॉमी क्या होता है, तो जो जियोग्राफिकल एरिया में जो चीज़ें हम देखते हैं, जैसे कि स्टोन हो गया, खनिज संसाधन हो गया, तो उनके बारे में यहाँ पर इकोनॉमी में चर्चा की जाती है। जैसे कि हम यहाँ पर समझते हैं कि इकोनॉमिक्स क्या होता है, तो जो उत्पादक होता है, जो प्रोड्यूसर होता है, वह सप्लाई करता है और चीज़ों का प्रोडक्शन करता है और वह चाहता है कि हम इस पर मैक्सिमम प्रॉफिट कमाएं। और जो कंज्यूमर होता है, जो उपभोग करता होता है, जिसमें कि हम लोग आ गए, वह चाहता है कि उसे हम ज़्यादा से ज़्यादा कंजप्शन करें और वह चाहता है कि हम इससे अच्छी तरह से संतुष्ट हो जाएं। तो यह होती है इकोनॉमिक्स। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कौन है, सबसे पहले हम जान लेते हैं, और साथ ही साथ वे माइक्रो इकोनॉमिक्स के भी फादर यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इकोनॉमिक्स के फादर हो जाएंगे एडम स्मिथ, जो कि माइक्रो इकोनॉमिक्स के भी यहाँ पर फादर हो जाएंगे, जो कि स्कॉटलैंड से यहाँ पे बिलोंग करते हैं। साथ ही साथ उनकी जो पुस्तक है जो कि बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, वेल्थ ऑफ नेशन, जो कि 1776 में लिखी गई थी इनके द्वारा, यह भी आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, तो इन चीज़ों को आप ध्यान में रखेंगे। अब समझते हैं यहाँ पर हम एक बार फिर से चीज़ों को समझ लेते हैं कि इकोनॉमिक्स में और इकोनॉमी में, मतलब कि अर्थशास्त्र में और अर्थव्यवस्था में क्या अंतर होता है। जो इकोनॉमिक्स है वह सब्जेक्ट के रूप में जाना जाता है, जिसमें कि हम जो कि जो प्रिंसिपल है बेस्ड ऑन इकोनॉमिक्स, उन चीज़ों के बारे में यहाँ पर चर्चा करते हैं। प्राथमिक क्षेत्र के बारे में, चाहे माइक्रो इकोनॉमी हो, मैक्रो इकोनॉमी हो, सोशलिस्ट हो या फिर कैपिटलिज्म हो, तो इन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम चर्चा करते हैं। किसी भी भौगोलिक क्षेत्र में लागू करना वह इकोनॉमिक्स कहलाता है, ठीक है। और यहाँ पे इकोनॉमी अर्थव्यवस्था क्या होती है, तो जिसमें कि हम एक जियोग्राफिकल एरिया होती है, ठीक है, जिसमें कि कोई स्थान हो सकता है, कोई क्षेत्र हो सकता है, उसके अंदर जो विलेज, सिटी और स्टेट या कंट्री, उनके अंदर जो चीज़ें पाई जाती है, क्या चीज़ें उत्पादन हो रही है, क्या चीज़ें वहाँ पर ख़ास तौर पे मिलती है जो कि इकोनॉमी में वहाँ पर हेल्प करती है, तो उन चीज़ों को हम यहाँ पर इकोनॉमी कहते हैं, मतलब कि अर्थव्यवस्था कहते हैं। आज के इस क्लास में हम यहाँ पे झारखंड की अर्थव्यवस्था के बारे में चर्चा कर रहे हैं, जिसमें कि हम सबसे पहले मैं बता दूं कि झारखंड की जो अर्थव्यवस्था है उसमें देश के कुल उत्पादन का 40% यहाँ पर झारखंड के जो अर्थव्यवस्था है उसका योगदान यहाँ पर दिया जाता है। यहाँ पर मतलब कि खनिज संसाधन पाए जाते हैं, ठीक है। इसमें भूमि को यहाँ पर रत्नभाग कहा जाता है, जो इसके अंदर जो भी चीज़ें पाई जाती है उसे रत्नभाग कहा जाता है, यह भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। साथ ही साथ झारखंड की जो तुलना है वह जर्मनी के रूर प्रदेश के साथ यहाँ पर की जाती है, इसी कारण इसे भारत का रूर प्रदेश भी कहा जाता है। यह आपके एग्जाम में अक्सर देखने को मिलता है, सेंट्रल के जितने भी एग्जाम होते हैं उनमें भी यह क्वेश्चन पूछा जाता है। झारखंड की औद्योगिक राजधानी यहाँ पर जमशेदपुर हो जाएगी, उसके अलावा यहाँ पर रांची, बोकारो, ये सभी इसकी औद्योगिक राजधानी हो जाएगी। जमशेदपुर को और किस नाम से जाना जाता है, तो पिट्सबर्ग और कारखानों का शहर, इस्पात नगर और खेल नगरी के नाम से भी जाना जाता है यहाँ पर जमशेदपुर को। झारखंड का प्रथम स्थान देश का विभिन्न क्षेत्रों में हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले प्रथम उर्वरक कारखाना यहाँ पर सिंदरी धनबाद में स्थापित की गई। लौह इस्पात उद्योग जमशेदपुर में। साथ ही साथ सबसे बड़ी कोल वाशरी एशिया की, ठीक है, करगली बोकारो में स्थापित की गई। और कोल वाशरी प्रथम जो थी वह घाटो रामगढ़ में स्थापित की गई। साथ ही साथ प्रथम मीथेन गैस कुआँ यहाँ पे पर्वतपुर बोकारो में स्थापित की गई है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ऐसे तो आप किसी और भी बुक में पढ़ोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर दी गई हैं, लेकिन हमें यही चीज़ें यहाँ पर पढ़नी है परिचय के तौर पर कि क्या चीज़ें हमें जाननी है, ठीक है। ज़्यादा चीज़ों पर हम यहाँ पर फोकस नहीं करेंगे। साथ ही साथ झरिया धनबाद में जो लौह इस्पात तैयार किया गया उसका प्रथम प्रयास यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन के लिए किया गया, जिसमें कि टोटल यहाँ पर जो प्रोडक्शन किया गया छब्बीस सौ छब्बीस मेगावाट यहाँ पर यहाँ पर प्रोडक्शन किया गया। साथ ही साथ सिल्क पार्क झारखंड में पहली बार लगाया जाएगा, जो कि रांची और खरसावां में इसका जो प्रस्तावित है वहाँ पर यह लगाया जाएगा। साथ ही साथ प्लास्टिक पार्क यहाँ पे देवघर में देखने को मिलेगा, वह भी प्रस्तावित है। और यहाँ पे 2019-20 बीस में जो कि फाइनेंशियल ईयर था उसके सर्वे के अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रति व्यक्ति आय उनासी हज़ार आठ सौ तिहत्तर रुपया यहाँ पर प्रति व्यक्ति आय हो जाएगा, जो कि भारत में इसका छब्बीसवां स्थान हो जाएगा, जो कि नीचे से दूसरा यहाँ पर स्थान देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा गरीबी के तौर पे यहाँ पे देखी जाती है, जो कि मैंने एक करंट अफेयर्स की वीडियो में बताया था कि झारखंड में कितनी गरीबी देखने को मिलती है, ठीक है। तो उसके बारे में मैंने सारी डिटेल वहाँ पे बता रखी है। अब बात करते हैं कि इसमें और भी चीज़ें हमें क्या देखनी है। तो जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे चालीस परसेंट यहाँ पे झारखंड में खनिज देखी जाती है और आगे क्लास में हम इन सारी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे, लौह धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज, ऊर्जा खनिज और यहाँ पे जो भी चीज़ें डिफाइड की गई हैं उन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर एक एक करके देख लेंगे। प्रथम स्थान के तौर पर यहाँ पे कोयला हो जाएगा, प्राइम कोकिंग कोल हो जाएगा, मध्य कोकिंग कोल हो जाएगा, पन्ना और रॉक फास्फेट भी यहाँ पर झारखंड में प्रथम जो खनिज के दृष्टि से इसका स्थान हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी। जब भी कोयला और कोकिंग कोयल का नाम आएगा वह झारखंड हो जाएगा। द्वितीय स्थान पर यहाँ पे झारखंड आ जाएगा पूरा भारत में, तो तांबा, लौह अयस्क, निकेल, कोबाल्ट, इन सारी चीज़ों में यहाँ पे द्वितीय स्थान पर आ जाएगा। तृतीय स्थान पर यहाँ पे ग्रेनाइट, बेटोनाइट और गैर कोकिंग कोल के स्थान पर यहाँ पे इसका तृतीय स्थान हो जाएगा। ग्रेफाइट के उत्पादन में, इसका उत्पादन में तो प्रथम स्थान हो जाएगा, लेकिन उपलब्धता में यहाँ पे इसका चौथा स्थान हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ बॉक्साइट भी यहाँ पे उपलब्धता में जो झारखंड में है उसके स्थान पर यहाँ बॉक्साइट भी चौथे स्थान पर देखने को मिलता है। अगर खदानों की संख्या की बात करें तो यहाँ पे झारखंड में धनबाद जिले में प्रथम स्थान है, जो जहाँ की वहाँ पे 109 खदानें देखने को हमें मिलती है। टोटल यहाँ पे तीन सौ तिहत्तर खदानें झारखंड में देखने को मिलती है। भारत में चकमक पत्थर, ठीक है, यह आपको ध्यान में रखनी होगी। भारत में जो झारखंड है वो मात्र एक ऐसा राज्य है जहाँ पे चकमक पत्थर की यहाँ पे उत्पादन की जाती है, ठीक है। तो यह भी बात आपको ध्यान में रखनी है। अब इससे बनने वाले जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं उनको हम यहाँ पर एक एक करके देख लेंगे। सबसे पहला हमारा यहाँ पे क्वेश्चन है कि झारखंड की भूमि को किस नाम से जाना जाता है। आपके ऑप्शंस हैं ए ज्ञान गर्भ, रजत गर्भ, रत्न गर्भ, स्वर्ण गर्भ। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, यहाँ पे रत्न गर्भ के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि झारखंड की औद्योगिक राजधानी कहाँ है। तो आपके ऑप्शन है ए बोकारो, बी यहाँ पर रांची, सी जमशेदपुर, डी सभी। तो यहाँ पर ये सभी इसकी औद्योगिक राजधानी हो जाएगी। जमशेदपुर को और किस नाम से जाना जाता है वो कमेंट बॉक्स में आप यहाँ पर लिख देंगे सारी चीज़ों के बारे में, ठीक है। भारत का प्रथम उर्वरक कारखाना कहाँ पर स्थापित किया गया? तो आपके ऑप्शन है A Ghato, B Ramgarh, C Sindri, D Barbatpur. तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सिंदरी में सबसे पहला जो भारत का उर्वरक कारखाना है वह स्थापित किया गया, जो कि झारखंड में अवस्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि भारत में चकमक पत्थर एकमात्र उत्पादक राज्य कौन सा है?
तो यहाँ पे आपके ऑप्शन है A Chhattisgarh, B Karnataka, C Jharkhand और डी यहाँ पे पश्चिम बंगाल। तो यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, झारखंड एकमात्र ऐसा राज्य है जो कि भारत में चकमक पत्थर का उत्पादन करता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी कहाँ पर अवस्थित है? तो आपका ऑप्शन है A Mysore, B Keonjhar, C Purulia और यहाँ डी करगाली। यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, करगाली बोकारो में यह अवस्थित है। नेक्स्ट हमारा है झारखंड राज्य के किस स्थान पर सिल्क पार्क की स्थापना की जानी है? ठीक है, यह क्या है, प्रस्तावित है, की जानी है। तो आपके ऑप्शन है ए रांची, बी खरसावा, सी यहाँ पे उपरोक्त दोनों और डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, जो कि रांची और खरसावा दोनों जगह पर इसका यहाँ पे प्रस्तावित की गई है, सिल्क पार्क के यहाँ पे स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि अर्थव्यवस्था के जनक कौन है? तो A Adam Smith, B James Keynes, C Aristotle और डी यहाँ पे हेरोडोटस। तो यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, जो कि एडम स्मिथ हो जाएंगे, माइक्रो इकोनॉमिक्स के ये भी हो जाएंगे। ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पे एरिस्टोटल जो हो जाएंगे वो यहाँ पे बायोलॉजी के जनक हो जाएंगे और हेरोडोटस यहाँ पे इतिहास के जनक हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा कि भारत में आधुनिक रूप से लौह इस्पात तैयार करने का प्रथम प्रयास कब किया गया? तो आपके ऑप्शन है ए सत्रह सौ उनासी, बी अठारह सौ चौंतीस, सी उन्नीस सौ पचासी और यहाँ पे डी हो जाएगा आपका अठारह सौ सत्तावन। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, सत्रह सौ उनासी में यहाँ पर प्रथम प्रयास की गई थी। नेक्स्ट है भारत में आधुनिक रूप से लौह इस्पात तैयार करने का कार्य प्रारंभ कहाँ पे किया गया? तो आपके ऑप्शन है A Raipur, B Jharia, C Sindri और डी यहाँ पर मयूरभंज। तो राइट ऑप्शन बी हो जाएगा, झरिया में इसका प्रथम प्रयास किया गया। नेक्स्ट हमारा है निम्न से किस राज्य को भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है? तो आपके ऑप्शन हैं A Chhattisgarh, B Orissa, C Jharkhand और डी यहाँ पे कर्नाटक। राइट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, झारखंड को भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है। और पूरे विश्व का रूर प्रदेश यहाँ पर जर्मनी को कहा जाता है, यह भी बात आपको ध्यान रखनी है। और झारखंड में चालीस प्रतिशत यहाँ पे खनिज पाए जाते हैं पूरे भारत की। ठीक है, तो ये सारे जो चीज़ें थी ये आपके आज के परिचय के रूप में यहाँ पर मैंने बताई है। ज़्यादा लंबा क्लास नहीं है, वही चीज़ें मैंने बताई है जो कि इंपॉर्टेंट है और जो कि एग्जाम में आ सकते हैं, क्योंकि आपको एग्जाम क्लियर करना है। ठीक है, तो इसलिए आप वही चीज़ों को पढ़ें जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही मैं यहाँ पे बता दूँ कि हमारे द्वारा यहाँ पे Study4Goals के द्वारा यहाँ पे डेली क्विजें चलाई जाती हैं, जिसमें कि एम डब्ल्यू एस में यहाँ पे झारखंड जीके की, ट्यूसडे को जनरल साइंस की और थर्सडे को कंप्यूटर और संडे को यहाँ पर जनरल जीके जो कि प्रतिदिन करवाई जाती है, इस तरह से करवाई जाती है, जो कि प्रतिदिन नाइन पी एम में यहाँ पर हमारे टेलीग्राम जो चैनल है वहाँ पर करवाई जाती है, तो उसे भी आप जाकर ज्वाइन कर ले। साथ ही साथ खोरठा का भी स्पेशल ग्रुप बनाया गया है, तो उसे भी आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आगे मैं बता दूँ कि झारखंड का संपूर्ण भूगोल जो कि यहाँ पे इसका वीडियो लेक्चर है वह आपके विकास सर के द्वारा यहाँ पर ली गई है और इसके नोट्स भी यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें कि बुकलेट टू और बुकलेट वन दो बुकलेट आपको दी गई है, जिसमें कि यहाँ पे एक बुकलेट विकास सर के द्वारा बनाई गई है और दूसरा बुकलेट मेरे द्वारा यहाँ पर बनाई गई है, जिसमें कि पूरी तरह से मैप से समझाया गया है। तो इसे भी आप परचेज कर सकते हैं, जिसमें कि यहाँ पे दो सौ पचहत्तर रुपये में आपको यह प्रोवाइड की जा रही है, जिसमें कि बीस प्लस रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर हो जाएंगे, इसमें हैंड रिटन नोट्स हो जाएंगे जो कि दो बुकलेट के तौर पर दी जाएगी। टॉपिक वाइज सेक्शनल टेस्ट भी इंक्लूडेड इसमें है, तो उसे आप परचेज कर सकते हैं और इसका जो हार्ड कॉपी है वो आपके घर तक पहुंच जाएगी, साथ ही साथ वहाँ पे सॉफ्ट कॉपी भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। ठीक है, तो आप इसे परचेज कर सकते हैं और इसमें मैप के माध्यम से पूरे भूगोल को अच्छे से समझ सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि यहाँ पे jssc CGL के लिए पेपर थ्री के लिए यहाँ पर पचास फुल लेंथ टेस्ट आपको टू फोर्टी नाइन में दी जा रही है, तो उसे भी आप परचेज कर सकते हैं, जिसमें कि विगत वर्षों के प्रश्न पत्र, गणित एवं रीजनिंग का सॉल्यूशन और यहाँ सॉल्यूशन मेरे द्वारा बनाई जाती है जो कि आपको एक सॉफ्ट कॉपी फॉर्म में आपको प्रोवाइड की जाती है, तो उसे भी आप वहाँ पर देख सकते हैं। जो मैं सॉल्यूशन बनाता हूँ वहाँ पे मैं ट्रिक का ज़्यादातर यूज करता हूँ जो कि आपको एग्जाम में हेल्प करे। ठीक है, ज़्यादा लॉन्ग मैं वहाँ पे चीज़ों को नहीं बताता हूँ। ठीक है, तो ट्रिक से आप समझ सकते हैं सारे सोल्यूशन को। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे मैं बता दूँ कि वन डबल नाइन में झारखंड सचिवालय के लिए खोरठा पेपर टू के लिए यहाँ पे पचास full plus full length test आपको प्रोवाइड की जा रही है, जिसमें कि दस प्लस विगत वर्षों के यहाँ पे पेपर्स और दो सौ plus topic wise sectional test भी आपको प्रोवाइड की जा रही है। यह सब आपको एक्स्ट्रा में मिल रही है, लेकिन यहाँ पे पचास प्लस फुल लेंथ टेस्ट आपको प्रोवाइड की जा रही है। साथ ही यहाँ आपको जनवरी 2021 से सितंबर 2022 तक यहाँ पे वीडियो लेक्चर और यहाँ पे पीडीएफ नोट्स और मॉक टेस्ट जो कि करंट अफेयर्स के हैं वो आपको प्रोवाइड की जा रही है मात्र सौ रुपये में, तो उसे भी आप परचेज कर सकते हैं, जिसमें कि weekly current affairs, monthly current affairs, topic wise Jharkhand current affairs, दो हज़ार इक्कीस के प्रैक्टिस सेट, दो हज़ार बाईस के प्रैक्टिस सेट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड करंट अफेयर्स है उनको यहाँ पर आपको प्रोवाइड की जा रही है, तो उसे भी आप जाकर परचेज कर सकते हैं। साथ ही इसके बाद जो हमारा यहाँ पे नेक्स्ट क्लास होगा उसमें हम यहाँ पर जो धात्विक खनिज है अधात्विक खनिज है उनकी क्लासेस मैं यहाँ पर लाऊंगा, जो कि तीन से चार क्लासेस में आपकी कंप्लीट करा दी जाएंगी। ठीक है, ज़्यादा लंबी लंबी क्लासेस नहीं रखूँगा क्योंकि लोग ज़्यादा लंबी लंबी क्लासेस नहीं करना चाहते हैं, वो बोर हो जाते हैं। तो इसलिए मैं हमेशा चाहूँगा कि बीस से पच्चीस मिनट की यहाँ पे क्लासेस मैं आपको दूँ तो वो क्लासेस आपको अच्छी लगे। ठीक है, तो इस तरह से मैं आपको सारी क्लासेस प्रोवाइड करूँगा। साथ ही साथ यहाँ पर मैं इकोनॉमिक्स की क्लासेस आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, साथ ही यहाँ पे जियोग्राफी क्लास कंप्लीट कर दी गई हैं और यहाँ पे हिस्ट्री क्लासेस विकास सर के द्वारा ली जा रही है और स्टैटिक्स जीके की क्लासेस यहाँ पे रंजीत सर के द्वारा ली जा रही है। इसका मतलब आप ये समझ सकते हैं कि संपूर्ण जो झारखंड जीके है उसका यहाँ पर आपको कोर्स प्रोवाइड जल्द ही कर दिया जाएगा सबको कंपाइल करके, तो आप उसे परचेज कर सकते हैं एट लास्ट में। और चाहते हैं कि आप उसे फ्री में पढ़ें तो अभी से ही आप YouTube में उसे पढ़ना स्टार्ट कर दें, जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो जाएंगे। आगे चलकर आपको ये दिक्कत नहीं होगा कि एग्जाम में हमें क्या चीज़ें पढ़नी है और क्या चीज़ें हमें छोड़नी है, तो अभी से ही चीज़ों को पढ़ना शुरू कर दें। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि हम लौह धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज, इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो जय हिंद, जय भारत, जोहार। Thanks for watching this video.